अरे बिहार में इतनी बेचैनी है ना अमित शाह को, उसको लगता है कि बिहार से ही मेरे नाभि में तीर मारे जाएंगे, तो इसलिए बार बार बिहार में वो आ रहा है। जीरो पर बोल्ट करेंगे बिहार के अंदर, जीरो पर बोल्ट करेंगे, एक भी सीट बिहार में से नहीं मिलेगा उनको, मुंह खानी पड़ेगी। सारी सीट india गठबंधन जीतेगा। लक्ष्मण एक नहीं है। लक्ष्मण जिस विचारधारा के आधार पर अपनी लड़ाई को लड़ रहे थे, उस विचारधारा को लड़ने वाले इस देश के अंदर करोड़ों लोग हैं और ये लड़ाई जो है रुकने वाली नहीं है। जिस दिन हमारी सरकार बनेगी, एक एक RSS और भाजपा वाले जो एकेडमिक संस्थानों में कुंडली मार के बैठे हैं, गरदनिया पासपोर्ट लगाकर बाहर करेंगे। भूपेंद्र जी और मोहन जी की आइडियोलॉजी जो है ब्राह्मणवाद, पूंजीवाद, सामंतवाद की आइडियोलॉजी है। वो बिहार यूपी में बहुजनों को अपीलिंग आवाज नहीं हो सकती है। kk pathak सिर्फ बिहार के शैक्षणिक व्यवस्था को सुधार नहीं सकता है। बिहार के शैक्षणिक व्यवस्था को दूरगामी दृष्टिकोण से सुधार करना है तो शिक्षक, कर्मचारी और छात्र के सहयोग के साथ सरकार के सामंजस्य से ही शिक्षक व्यवस्था को सुधारा जा सकता है। ये kk pathak के नाम पर जो जो दंडोत कराया जा रहा है, जो डंडा घुमाया जा रहा है, मैंने तो कहा ना, ये चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात।
नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news, मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। bjp ने मध्य प्रदेश में यादव समाज के mohan yadav को मुख्यमंत्री बनाया है और कहा जा रहा है कि इसका बिहार की और यूपी की राजनीति पर व्यापक असर होगा और बिहार और यूपी के यादवों को साधने के लिए ये मास्टर स्ट्रोक bjp ने चला है। क्या सचमुच bjp का ये मास्टर स्ट्रोक काम करेगा? इसी मसले पर बात करते हैं। हमारे साथ हैं cpi के विधायक, मांझी से विधायक सत्येंद्र यादव जी। कैसे देखते हैं सर, कहा जा रहा है कि mohan yadav को बना करके bjp ने जो है जाति गणना के कार्ड को काटने का कोशिश की है।
देखिए, भाजपा और उनके अनुषांगिक संगठन के लोग क्या कहते हैं, क्या प्रोजेक्ट करते हैं, उनका जो राजनीतिक उद्देश्य है, उस उद्देश्य को हासिल करने के लिए एक रणनीति के तहत जो है mohan yadav को सामने लाए हैं। अब उनकी रणनीति कितना सफल होगी, कितना असफल होगी, वो उसका विश्लेषण करेंगे, मुझे उस पर कुछ नहीं कहना है। जहाँ तक बिहार की बात करते हैं, यूपी का, तो mohan yadav मध्य प्रदेश के लिए होंगे, और बिहार में तो कितने मोहन दाएं बाएं चलते रहते हैं, यूपी में कितना मोहन और सोहन घूमते रहेंगे, यहाँ उसका कोई असर नहीं पड़ेगा। क्योंकि बिहार की जो माइंड सेट है और बिहार की जो सामाजिक अंतर्विरोध है, वो सामाजिक अंतर्विरोध को समाधान करने की कुव्वत भाजपा में, RSS में नहीं है। क्योंकि बिहार के यादव बहुजन की राजनीति के वैचारिक आवरण में हैं, बाकी जिनकी कोई वैचारिक आवरण नहीं है उनको भाजपा सामने लाकर ही क्या करेगी। तो मैंने कह दिया कि यूपी और बिहार के यादव बहुजन राजनीति के केंद्र में है और बहुजन राजनीति के केंद्र में जो राजनीति करते हैं वो समाजवादी, अंबेडकरवादी और मार्क्सवादी विचारधारा के लोग होते हैं। उसकी इकोनॉमी और इसका कल्चर आइडियोलॉजी को प्रोवाइड करता है। तो बिहार की जो सामाजिक अंतर्विरोध है वो अंतर्विरोध का समाधान मार्क्सवादी, वामपंथी, समाजवादी और अंबेडकरवादी विचारधारा से उस अंतर्विरोध का सामाजिक हल निकलता है। मोहन सोहन की जो वैचारिक धारा है उसे बिहार और मध्य बिहार और यूपी का बहुजनों की सामाजिक जो अंतर्विरोध है उसका समाधान नहीं है। इसलिए यहाँ कोई मोहन सोहन नहीं चलने वाले हैं। यहाँ वामपंथी, समाजवादी, अंबेडकरवादी जो धारा है, जो जन जन तक मजबूत है, उसको तोड़ भाजपा के पास नहीं है। सिर्फ यादव लेबल लगा लेने से, कोई यादव लेबल लगाने से बिहार का बहुजन का नेता नहीं हो सकता। क्योंकि भाजपा कोई पहली बार प्रयोग नहीं कर रही है। मध्य प्रदेश की आप बात कर रहे हैं, यहाँ तो नित्यानंद जी को लीडर ऑफ बनाया, बिहार में अध्यक्ष बना दिया और भूपेंद्र यादव को प्रभारी बना दिया। तो काठ के हाड़ी पर, काठ की लकड़ी पर बार बार काठ की हाड़ी नहीं चढ़ती है। तो ये प्रयोग बिहार के अंदर उनका फेल रहा है, क्योंकि वो परदेसी और देसी, देसी को आजमा लिए तो परदेसी को यहाँ कौन पूछता है।
लेकिन जिस भूपेंद्र यादव की बात कर रहे हैं, उसी भूपेंद्र यादव ने bjp के चाणक्य के कान में मंत्र डाला कि आप जिस यादव को अछूता समझते हो, पब्लिक मतलब ऐसा मानती है कि यादव समाज ऐसा मानता है कि यादव लोग को bjp अछूता समझती है, इसीलिए आप ये प्रयोग करो, और उसी प्रयोग का नतीजा है mohan yadav.
भूपेंद्र जी और मोहन जी के जो बात आप बोल रहे हैं ना, मैंने कहा ना, आइडियोलॉजी तय करती है कि आप किसके लिए और किसके हो। भूपेंद्र जी और मोहन जी की आइडियोलॉजी जो है, ब्राह्मणवाद, पूंजीवाद, सामंतवाद की आइडियोलॉजी है। वो बिहार यूपी में बहुजनों को अपीलिंग आवाज नहीं हो सकती है।
ये ये बताएँ, लेकिन जो राजनीतिक पंडित हैं वो कह रहे हैं कि mohan yadav को जो है मुख्यमंत्री बनाकर bjp ने यूपी और बिहार के कुल 120 लोकसभा क्षेत्र को प्रभावित करने का जो है काम करेगा, ये उसका शम।
कौन राजनीतिक पंडित है जी? ये इधर उधर बैठ के चौक चौराहे पर अखबार के दफ्तर में बैठता है तो अपने को पंडित बुझता है। इतना ही पंडित है तो उसका दुकान काहे नहीं चलता है? ये सब अंडित पंडित पंडित कुछ नहीं चलता, कोई राजनीतिक पंडित पंडित नहीं होता है, वो गपबाज होता है और गपबाज बिना मतलब के एक एजेंडा दे देता है। अरे बिहार में मैंने कहा ना कि बिहार के बहुजन जो है अंबेडकरवादी हैं, वामपंथी हैं, लोहियावादी हैं, और ये तीनों विचारधाराओं का सामंजस्य जो है समानता और लोकतंत्र के साथ है। भाजपा सामंजस्य और समानता और लोकतंत्र के पक्ष में नहीं है, इसलिए यादवों की इकोनॉमी और इकोनॉमिकली, कल्चरली और सोशली वो डिप्रेस्ड क्लास के बीच से आते हैं, इसलिए वो कैपिटलिस्ट, ब्राह्मणिज्म और फ्यूडलिस्ट वर्ग के साथ कभी नहीं जा सकते।
लेकिन अभी अमित शाह आए बिहार और बिहार के मुख्यमंत्री, बिहार के डिप्टी सीएम दोनों मीडिया में तो यही कहा गया कि दोनों नतमस्तक दिखे।
बकवास की बात कर रहे हैं। जो उत्तर क्षेत्रीय परिषद, पूर्व क्षेत्रीय परिषद की बैठक थी, तो आप ये बात जानते हैं कि केंद्र राज्य का जो संबंध है वो किसी से छुपा नहीं है। बहुत सारे इश्यूज पर केंद्र और राज्यों के बीच जो समवर्ती सूची में विषय है उस पर दोनों के बीच आदान प्रदान करके नीतियां तय की जाती है। राज्य अपने खुद फैसला नहीं लेगा और केंद्र भी खुद फैसला नहीं लेगा, इसलिए उस समवर्ती सूची में जो वर्णित शक्तियां हैं उस पर कोई ठोस डिसीजन लेना है तो केंद्र राज्य को दोनों को साथ बैठना है। ये तो हमारे देश के जो संवैधानिक व्यवस्था है उसकी ये परंपरा रही है।
जी, परंपरा रही है, ये सभी जानते हैं, लेकिन जो अखबारों में आ रहा है, चैनलों पे आ रहा है कि मुख्यमंत्री डमाडोल हो रहे हैं, सरकार अस्थिर है, आप सहयोगी हैं।
मैं आपको बतला दूं, ये अखबार में दफ्तर में बैठने वाले जो है ये सवर्णवादी बहुजन विरोधी पत्रकार हैं और वो जानबूझकर महागठबंधन india के जो लीडरशिप है उसके बीच जनता के बीच भ्रम पैदा करना चाहते हैं।
तो ये बिहार के लोग बहुत पॉलिटिकली कॉन्शस है, ये कोई गोबर पट्टी नहीं है, ये हिंदी भाषी राज्यों का प्रगतिशील मूल्यों का राज्य है, जहां सामंतवाद से नेक टू नेक सशस्त्र सशस्त्र और फिजिकल आइडियोलॉजिकल दोनों मुकाबला करके बिहार आगे बढ़ा है। ये गोबर पट्टी नहीं है जो बैठ के मीडिया में जो बुझाएगा उसको चलाते रहेंगे और महागठबंधन india गठबंधन का लीडरशिप को कहेंगे नतमस्तक किया गया, वो हो गया वो हो गया। ये बात क्यों नहीं करता? ये पूर्वोत्तर राज्यों की बैठक थी तो बंगाल में करता ना अमित शाह, उस ये मीडिया वाला चर्चा नहीं करता। अरे बिहार में इतनी बेचैनी है ना अमित शाह को, उसको लगता है कि बिहार से ही मेरे नाभि में तीर मारे जाएंगे, तो इसलिए बार बार बिहार में वो आ रहा है। और क्या है, ये मीडिया वाला क्या बोलेगा? मीडिया में है कौन चेहरा? वो में
चालीस के चालीस हमेशा करे, चालीस के चालीस,
हमने कहा ना कि जीरो पर बोल्ड करेंगे बिहार के अंदर, जीरो पर बोल्ड करेंगे, एक भी सीट बिहार में से नहीं मिलेगा उनको, मुंह खानी पड़ेगी। सारी सीट india गठबंधन जीतेगा, सारी सीटें india गठबंधन जीतेगा।
सारी सीट। ये, ये, ये बताएं कि ये तो जीतने की बात हुई, बिहार की शिक्षा व्यवस्था सुधर गई है।
देखिए, एक दूसरा ही पहलू है, बिहार की शिक्षा व्यवस्था में सुधार के लक्षण दृष्टि दृष्टिगोचर हो रहे हैं, लेकिन सुधार का जो एक विस्तार विश्लेषण जो है उसका एक निगेटिव पक्ष है, वो है kk pathak की तानाशाही रवैया। जब तक शैक्षणिक व्यवस्था को सुधारने में शिक्षकों को एकेडमिशियन का सहयोग नहीं लिया जाएगा तो तानाशाही के आधार पर पूरी शैक्षणिक व्यवस्था को सुधारा नहीं जा सकता। कुछ दिनों के लिए ये हाव भाव दिख दिख रहे हैं। अगर अस्थायित्व प्रदान करना है तो जितने जो शैक्षणिक जगत में विद्वान हैं, शिक्षा से जुड़े हुए कर्मचारी भी हैं, शिक्षक भी हैं, छात्र भी हैं, सबको इकट्ठा करके एक जो है विमर्श को सामने लाना पड़ेगा। सबकी सामूहिक प्रयास से ही शिक्षा व्यवस्था सुधरेगा। ये एक kk pathak और कुछ लोग पीछे से बैक कर रहे हैं, उससे कुछ होने वाला नहीं है। चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात।
नौ से पाँच कर दिया गया है स्कूल। बहुत जगहों पर टीचर से छेड़खानी के भी मामले सामने आ रहे हैं, खास करके महिला शिक्षकों को काफ़ी तकलीफें हो रही है, लेकिन सत्ता प्रतिष्ठान में बैठे लोग कुछ नहीं बोल रहे, चुप्पी साधे हुए हैं कि पाठक के डंडे के आगे सब सरेंडर किए हुए हैं। क्या क्या लग
कोई सरेंडर नहीं किया है। वामपंथी पार्टियों ने क्लियर कट अपनी बात को रख दिया कि kk pathak सिर्फ बिहार के शैक्षणिक व्यवस्था को सुधार नहीं सकता है। बिहार के शैक्षणिक व्यवस्था को दूरगामी दृष्टिकोण से सुधार करना है तो शिक्षक, कर्मचारी और छात्र के सहयोग के साथ सरकार के सामंजस्य से ही शिक्षक व्यवस्था को सुधारा जा सकता है। ये kk pathak के नाम पर जो जो दंडवत कराया जा रहा है, जो डंडा घुमाया जा रहा है, मैंने तो कहा ना कि चार दिन की चांदनी फिर अधरी रात। ये सरकार में जो बैठे हुए लोग हैं, अब उनकी सोच क्या है मैं नहीं समझता, लेकिन मैं ये इतना जरूर जानता हूं कि किसी भी विश्वविद्यालय, किसी भी शैक्षणिक संस्थानों के हालातों में गुणात्मक सुधार करना है तो उससे जुड़े हुए लोगों के सहयोग की बहुत ज़रूरत होती है और ये उनकी भूमिका को नज़रअंदाज कर रहे हैं। ये डंडे के बल पर शैक्षणिक व्यवस्था को सुधारना चाहते हैं। तो मैं बता देता हूँ, ये क्रिमिनल्स भी होता है। बिहार में कई रॉबिन हुड क्रिमिनल्स हुए जो लोकल स्तर पर वो कई तरह के डॉक्टरों का फीस निर्धारित कर दिए, कई तरह के अच्छी चीज़ें कर दी। जब वो रॉबिन हुड चले गए तो क्या हालात है, हालात ज्यों के त्यों फिर पैदा हो गए। तो ये kk pathak आज हैं कल नहीं रहेंगे। तो आज वो डंडा फिर रहे हैं, कल वो डंडा का भय नहीं रहेगा तो कल तो शैक्षणिक व्यवस्था फिर बिगड़ जाएगी। इसलिए डंडा के भय से नहीं, ये बिहार के अंदर विमर्श को सामने लाना पड़ेगा कि बिहार की शैक्षणिक व्यवस्था जो बिगड़ी है उसमें सबकी जवाबदेही है, शिक्षक संगठनों की जवाबदेही है, कर्मचारी संगठनों की जवाबदेही है, छात्र संगठनों की जवाबदेही है। सबको सामने लाकर विमर्श करके एक दीर्घकालीन नीति बनाना चाहिए जिससे बिहार के शैक्षणिक व्यवस्था को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम प्रतिस्थापित कर सकें।
जी जी जी। आखिरी सवाल आपसे, दलित चेतना की बात करने वाले, पिछड़े को जगाने वाले और संविधान की बात करने वाले जो डीयू के जाकिर हुसैन कॉलेज में प्रोफेसर थे लक्ष्मण यादव, उनको टर्मिनेट कर दिया गया है, तो कैसे देखते हैं आप कि क्या उनके प्रखर व्यक्तित्व की वजह से उन्हें?
मैंने तो आपको कहा कि पूंजीवाद ब्राह्मणवाद जो है वो बहुजन और सर्वहारा की आवाज को कैसे बर्दाश्त कर लेगा। लक्ष्मण जो है बहुजन और सर्वहारा के वैचारिक जो है धारा के मजबूत कैडर थे और दिल्ली यूनिवर्सिटी या जेएनयू या दूसरे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज के अंदर जो हो रहा है, ये तो लंबे समय से 10-15 साल से ये चल रहा है कि भारतीय जनता पार्टी RSS के जो वैचारिक आवरण उड़े हुए हैं, जो ब्राह्मणवाद, सामंतवाद और पूंजीवाद के पैरोकार जो विद्वान हैं, उनको एकेडमिक जगहों पर स्थान मिल रहे हैं। और वो तो खुलेआम जो है ये चुनौती दे रहे थे ना लक्ष्मण, तो उसका शिकार सत्ता ने बनाया। लेकिन मैं एक बात बोल देना चाहता हूं कि लक्ष्मण एक नहीं है। लक्ष्मण जिस विचारधारा के आधार पर अपनी लड़ाई को लड़ रहे थे, उस विचारधारा को लड़ने वाले इस देश के अंदर करोड़ों लोग हैं और ये लड़ाई जो है रुकने वाली नहीं है। और आज वो लक्ष्मण को बाहर किए हैं, जिस दिन हमारी सरकार बनेगी एक एक RSS और भाजपा वाले जो एकेडमिक संस्थानों में कुंडली मार के बैठे हैं, गरदनिया पासपोर्ट लगाकर बाहर करेंगे।
चलिए, हमसे बात करने के लिए बहुत शुक्रिया सर।
Thank you.
तो ये थे cpi के विधायक सत्येंद्र यादव, जिन्होंने कहा कि लक्ष्मण यादव के साथ जो नाइंसाफ़ी हुई है इसका बदला लिया जाएगा और bjp RSS वाले जितने भी लोग होंगे उनको गरदनिया पासपोर्ट देकर बाहर किया जाएगा। Yogesh Chakraborty, Rad News, Patna.